सरकार लाई है विद्यार्थियों के लिए डिजिटल लाइबरी, बच्चों के उच्छल भविश्य के लिए बिहार सरकार है सदा अग्रसर और तयार कक्षा 1 से कक्षा 12 तक के सभी पाठे पुस्तक पूरक सामगरी एवं विडियो अब शिक्षा विभाग बिहार सरकार द्वारा विक्सित पोर्टल पर है उपलग्द अध्यन सामगरी देखने के लिए bepclots.bihar.gov.in पर विजिट करें अथ्वा Android मुबाइल पर Google Play Store से e-Lots आप डाउनलोड करें शुक्षकों, अभी भावकों एवं बच्चों से अनुरोध है कि इस e-Library का अधिक से अधिक लाब उठाएं और अपनी पढ़ाई जारी रखें हलो बच्चों, कैसे हैं आप? जैसा कि आपको पता है कि स्कूल बंध होने के कारण हम अपनी पढ़ाई दूरदर्शन के माध्यम से कर रहे हैं और हमारे लिए क्लास एक एवं दोग की पढ़ाई प्रति दिन दो फर तीन बजे से चार बजे तक शुरू हो चुकी है तो हमें क्या करना है कि रोजाना समय पर अपनी पेंसिल और कौपी के साथ मेरा दूरदर्शन मेरा विद्याले कारक्रम में शामिल होना है जहां हम नई नई चीजे सीखेंगे वह भी मनोरणजक तरीके से तो तयार है ना आप सब तो बच्चो आज सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे बापू की पाती जिसमें गांधी जी के जीवन प्रसंग से जुड़ी बातों को जानते हैं उसके बाद खुलेगा कहानियों का खजाना और हम सुनेंगे एक कहानी जिसका नाम है रे मामा रे मामा रे मामा रे फिर खेलेंगे एक खेल गोल माल उसके बाद गणित की क्लास में हल करेंगे कुछ गणितीय संक्रियाओं को और अंत में अंग्रेजी की क्लास में सुनेंगे एक राइम जिसका नाम है My Red Balloon तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास थोड़ी सी मस्ती थोड़ी पढ़ाई के साथ बापू की कहानी जिसमें हम बात करेंगे महात्मा गान्थी के जीवन के बारे में पिछली बार हमने ये जाना कि दक्षिन अफ्रीका में अपने प्रयासों से मूहन दास को वकालत में सफलता मिलने लगी थी उनकी जिजक खुलने लगी और उनका जीवन अब सामाजिक बनने लगा था उन्होंने नेटाल इंडियन कॉंग्रेस का गठन किया था मजदूरों के हक के लिए वो आगे आये थे और अब उनकी कॉंग्रेस में तरह तरह के हिंदूस्तानी लोग भी शामिल होने लगे थे इन सब में मूहन दास को अपना परिवार्ट छोड़कर आये हुए तीन साल गुजर गए थी वे शे महिने के लिए स्वरदेश रवाना हुए भारत आकर उन्होंने दक्षिन अफरिका के अनुभव पर लिखना शुरू किया लोगों को बताना शुरू किया फिरोध शामहता और लोक मानने अगबाल गंगा धर तिलक जैसे बड़े निताओं से उन्हें प्यार मिला, मदद मिली और इसी याद्रा में मुहंदास मिले गुपाल कृष्ण गोखले से आगे जाकर गोखले उनके राजनीतिक गुरू बन गए इन सब के साथ मुहंदास अपने बिमार बहनोई की सेवा भी कर रहे थे और राजकोट में प्लेक की महमारी से बचने के लिए सफाई का इंतजाम भी परिवार के साथ मुहंदास जब वापस दक्षिन अफरीका पहुँचे तब 23 दिनों तक यात्रियों को जहाद से उतरने नहीं दिया गया दक्षिन अफरीकी सरकार चाहती थी कि मुहंदास वापस भारत चले जाएं मुहंदास के जो लेक भारत की अकबारों में छपे थे उनके बारे में बढ़ा चड़ा कर दक्षिन अफरीका में बताया कया था यहां के बहुत से गोरे मुहंदास से गुसा थे जहाद से उतरने पर मोहंदास पर गोरे लोगों की भीडने हमला कर दिया अगर कुछ दूसरे गोरे लोग बीच में ना पढ़ते तो शायद वो उन्हें मार ही डालते जब अकबारों में इसके बारे में छपा और यह भी कि मोहंदास ने हमलावरों के खिलाफ शिकायत नहीं की तो उनके लिए सहानू भूती बढ़ने लगी अकबारों ने उन पर लेक छापने शुरू कर दिये छे साल तक यह आंदोलन बिना किसी पक्के कोश के चला चंदे से सभी काम होते थे हिंदुस्तानी लोग दिल खोल कर धनका योगदान करते थे और साथ जुड़कर धर्ना प्रदर्शन भी करते थे मोहंदास बार-बार इस बात पर जोड़ देते थे कि विरोध गोरे लोगों का नहीं केवल अन्याय का करना है वे बार-बार अपने सहयोगियों से कहते थे कि अन्याय और हिंसा का जवाब न्याय और अहिंसक ही होना चाहिए सत्याग्रह आंदोलन के दोरान नौ बार सरकार ने मोहंदास को जेल में डाला वे छुटते ही फिर सत्याग्रह में लग जाते बाद में कस्तूरबा भी जेल गई मोहंदास इंडियन उपीनियन नाम का एक अकबार निकालने लगे वकालत भी ठीक चलने लग गई थी, कमाई भी अच्छी थी लेकिन उनका रहन सहन और सादा बन गया था गरीब और मजदूर लोगों के लिए काम करते हुए वे उनके जैसे ही रहने लगे थे सन 1904 में गांधी परिवार ने अपना घर छोड़ दिया और अब वो अपने साथियों के साथ एक बस्ती में रहने लगे इन में हर्मन कैलन बैक भी थे वे एक रहीज आर्किटेक्ट थे आश्रम बनाने का पैसा उन्ही ने दिया था वे वहाँ अपने हाथ से काम भी करते थे इन में चार्ली एंडियूस भी थे एक इसाई पाद्री गरीब लोगों की मदद करने की वज़े से उनका नाम दीन बंदु पड़ गया था विरोध करने का जो अहिंसक तरीका था उसके लिए एक नया नाम चाहिए था उनके भतीजे ने सुझाव दिया सदा ग्रह और इसी को निखार कर गांधी जी ने एक नाम गड़ा जो अमर हो गया और वो था सत्याग रह एक और सक्त कानून अंग्रेज सरकार ने बनाया जिसमें हर हिंदुस्तानी को जेल के किसी अपराधी की तरह अपनी उंगली की छाप देना अनिवारे था और जिसकी वज़े से हर हिंदुस्तानी शादी की कोई मान्यता नहीं थी गांधी जी ने कस्तूर बाई को आंदोलन में आने के लिए उकसाया उन्होंने कहा कि इस कानून के हिसाब से तुम मेरी पत्नी भी नहीं हो और इसी कानून के विरोध में सन 1913 में एक महान कूच निकला और उसमें 2000 से जादा पुरुश और महिलाओं और बच्चों ने भाग लिया जब सत्या ग्रहियों ने जेल भर दिये तब अंग्रेज सरकार ने हार मानी गलत कानून वापस लिया गया जेल से छूटे तो गांधी जी भारत लोटने की तयारी में लग गए आज के लिए इतना ही अगली बार हम देखेंगे कि जब बापु वापस लोट कर भारत आये तो उन्होंने अंग्रेजों का सामना किस तरह किया हेलो बच्चो थोड़ी सी मस्ती और थोड़ी पढ़ाई के इस एपिसोर में आप सभी का स्वागत है मैं आशा करती हूँ कि ये एपिसोर सभी बच्चे अपने माता पिता और अपने भाई बहन के साथ देख रहे होंगे क्यूं? क्यूंकि हमारा प्रोक्राम तो घंटे भर करी है पर घर पर मस्ती और पढ़ाई सब मिल कर करते रहेंगे न तो बहुत मजाएगा सही कह रही हूँ न मैं तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हम सुनेंगे एक कहानी और उसके बाद कुछ अक्षरों के खेल खेलेंगे तो क्या आप तयार है? बिट्टू की काकी ओ बिट्टू की काकी दो पहर में मेरी आँख क्या लग गई? तुम दोनों घाय भी हो गई? कहां गई थी तुम दोनों? बिट्टू के काका हम बाजार गए थे बिट्टू के लिए कुछ नए कपड़े खरीदने थे हाँ काका लगता है आपने मेरी यह नई फ्रॉक नहीं देखी बाजार? बाजार खुल गया क्या? तुम दोनों खरीदारी भी करने लग गई? अरे मुझे भी तो साथ ले जाती और क्या बिट्टू के काका? शादिया भी तो आ रही है उनकी तयारी भी करनी थी शादियों में कितना मज़ा आएगा न? हाँ बिट्टू लेकिन शादियों में भी बिमारी से अपना बचाओ करना मत भूलना मास्क लगाना, हाथों को बार बार धोना, इन सभी बातों का ध्यान रखना भी जरूरी है हाँ काका इसलिए तो हम बाकी का सामान भिलाए हैं जैसे हाथ दोने के लिए साबुन, मास्क तो हमने टीवी में देखकर घर पर ही बना लिया था तो बिट्टू और बिट्टू की काकी आज तुम दोनों को इसी बात पर एक प्यारी सी कविता सुनाता हूं कहानी है कविता? कविता और कविता का नाम है रे मामा रे मामा रे वाह बिट्टू की काका तो फिर शुरू कीजिए ठीक है बिट्टू की काकी तो पेश है आज की कविता रे मामा रे मामा रे मामा रे मामा रे मामा रे हम तो गये बाजार में लेने को आलू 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 कुछ ना मिला पीछे पड़ गया भालू रे मामा, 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 रे हम तो गए पाजार में लेने को अंगूर, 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 कुछ ना मिला पीछे बढ़ गया लंगूर हम तो गए बाजार में लेने को आलू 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 कुछ ना मिला पीछे पड़ गया भालू हम तो गए बाजार में लेने को आंगूर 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 कुछ ना मिला पीछे पड़ गया लंगूर क्यों बिट्टू कैसे लगे आज की ये कविता काका कविता सुनकर मजा ही आ गया बिट्टू के काका ये कविता तो हमारे बच्चों के लिए भी बहुत अच्छी है लेकिन जरा आप बताईए कि जब आप बाजार जाते हैं तो क्या-क्या देखते हैं भई हम तो बाजार में साख सबजी खरीदने जाते हैं और कभी-कभी जलेबी की दोकान पर चले जाते हैं तुम दोनों के लिए जलेबी खरीदने काका इसका मतलब ये हुआ कि आप बाजार में ज़्यादा गूमते नहीं हैं काकी आप बताएए जब आप बाजार गई थी तब आपने बाजार में क्या-क्या देखा था बिटिया जब हम बाजार गए तो हमें चाट वाला दिखा हमने अलग-अलग कपडों की दुकाने देखी सबजी की दुकाने, बरतन की दुकाने और गहनों की दुकान भी देखी थी हमने वाह बिट्टू की काकी वाह तुम तो बहुत कुछ देखा आई बाजार में अब की बार जब हम बाजार घुमने जाएंगे तो हम भी ध्यान रखेंगे के बाजार में क्या-क्या देखा, क्या-क्या देखने के लाइक है ये हुई ना मज़े की बात काका बिटिया तुम बताओ कि जब तुम बाजार जाती हो तो क्या-क्या देखती हो वहाँ, जरा हम भी तो जाने हैं काका, जब मैं बाजार जाती हूँ तब मैं किताब की दुकान, हिलोनों की दुकान, जूते की और गोलगप्पे की, मोबाइल की, डोल की, दूद के दुकान के अलावा भी और भी दुकाने देखती हूँ बच्चो जब आप कभी अपने मा बाबा के साथ हाथ, हटिया या बाजार जाते हैं, तो वहाँ कौन-कौन सी दुकाने या वहाँ क्या-क्या आप देखते हैं, अपने घर पर सब को इसके बारे में बताईए बिट्टो की काका, कविता पर हम लोगों ने बहुत बात कर ली, लेकिन कविता के बाद हम क्या करने वाले हैं? अब अगर हम कोई खेल खेलें, तो कैसा रहेगा? हम, मन तो मेरा भी कोई खेल खेलने का हो रहा है, क्यों बिट्टो के काका, आपका क्या विचार है? अरे भाग्यवान, तुम कुछ कहो और मैं ना मानू, ऐसा भला हो सकता है अच्छा, ये बात है, लेकिन आप तो कभी मेरी कोई बात मानते ही नहीं अरे ऐसा क्यों कह रही हो, बताओ कौन सी बात नहीं मानी अब तक फुर्सित मैं बताओंगी, अभी तो आप खेल खिलवाईए काका, ऐसा खेल, जिसे खेले तो पढ़ाई भी हो, और मज़ा भी आ जाए बिल्कुल, तो खेल का नाम है गोल माल, तो शुरू करते हैं ये खेल तो खेल शुरू करते हैं गोल माल, इस खेल में हमें क्या करना है इस खेल में हमें चित्र पहेली को सुलजाना है, तो आइए खेल शुरू करते हैं, गोल माल हम ये कौन सा चित्र है ये इसकी धारियों से लग रहा है कि ये एक जेब्रा है तो जेब्रा का सबसे पहले क्या आएगा हम ये चित्र मू सबसे पहले नमबर पर उसके बाद यहाँ पेट तांक यू बन गया अब दूसरा आया है ये तो संत्रा है संत्रे का ये थोड़ा मुश्किल लग रहा है संत्रे को कहा लगाना हुआ इधर ये तो नीचे आएगा पैर नीचे और ये वाला पैर यहाँ अब घास नीचे है तो ये यहाँ ये तो बहुत ही मुश्किल लग रहा है ठीक है कोशिश की जाए इसको कर देते हैं यहाँ यहाँ अब इस बच्ची का उपर का सर कहा है ये रहा अब ये यहाँ लेकिन ये जो लाल है इसका ये वाला पैर वाला हिस्सा है इस बच्ची का यानि इनको जाना है उपर अब ये रहा दाया पैर और ये है पाया पैर लेकिन अभी गड़बड है गड़बड क्या है आधा पेड यहाँ दिखाए दे रहा है और बॉल का थोड़ा सा हिस्सा यहाँ पर है यानि इसको जाना है यहाँ और इसको जाना है यहाँ बॉल पूरी हो गई अब इसको जाना है यहाँ और इसको जाना है यहाँ हम्, पेड़ का नीचे का हिस्सा पूरा हो गया, अब इसको जाना है यहां, और इसको जाना है यहां, देखा हो गया पूरा, अरे वाह, मैंने साथ गुण प्राप्त किये हैं, बहुत ही बढ़िया खेल था यह, अच्छा यह तो चित्र पहेली थी, हाँ, खेल तो बढ़िया काकी, हम स्कूल में भी ऐसा खेल खेलते हैं, आपको पता है, मेरी दोस्त सुधा के पास ऐसी बहुत से चित्र पहेलीया हैं, अच्छा अच्छा, इसलिए जब तुम उसके यहां जाती हो, तो इतना समय लगता है वापस आने में, हाँ, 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 काका, बिट खेल के पिटारे से खेल नहीं, कुछ और निकला है, हाँ, क्या काका, खेल के पिटारे में, और क्या-क्या भरा है, जरा हमें भी तो बताईए, अरे भई, बताते हैं, बताते हैं, जरा धैर रखो, आज खेल के पिटारे से जो निकला है खेल, वो उनके लिए हैं, जो घर प बनाने वालों के लिए एक स्वाधिष्ट व्यांजन बनाने का तरीका क्या बात है बिट्टू के काका ये तो मुझे पता था खाने के शौकीन है आप लेकिन खेल के पिटारे में भी काकी काका अपने लिए आगे की तयारी कर रहे हैं ये बात तो सही कही बिट्टू तुमने तो देखिए आज का पकवान बच्चों के टिफिन के लिए क्या बनाएं? ये सवाल हर मा के मन में आता है बहुत कम समय में और कम तेल में बनाया जाने वाला बच्चों के टिफिन के लिए एक अच्छा विकल्प है तो चलिए देखते हैं कि पोहा कैसे बनता है पोहा की रेसिपी पोहा बनाने के लिए हमें चाहिए चार मुठी मोटा पोहा एक मध्यमाकार का बारीक कटा हुआ प्याज तड़का लगाने के लिए राई, जीरा, हींग और हल्दी चार-पाँच कड़ी पत्ता, तीन-चार हरी मिर्च, तीन से चार चम्मच तेल नमक, स्वादनुसार, एक छोटा चम्मच शक्कर, नीबू उपर से चिड़कने के लिए बारीक कटा हुआ धन्या, कसा हुआ नारियल विधी चन्नी में मोटा पोहा भिगो कर रख दें सारा पानी निकल जाने दें उसके बाद उसमें थोड़ा नमक और शक्कर मिलाकर रख दें एक कड़ाई में तेल गरम करें राई को तेल में डालें और अच्छे से गरम होने दें राई चटकने लगीगी इसका मतलब तेल ठीक से गरम हुआ है अब उसमें जीरा कड़ी पत्ता डाल कर थोड़ा सा भून लें फिर उसमें कटा हुआ प्याज और हरी मिर्ज डालें प्याज को तब तक भूने जब तक उसका रंग बदल कर हल्का गुलाबी न हो जाए और फिर उसमें हींग और हल्दी डालें अब प्याज अच्छे से पक गया है इसमें भिगोया हुआ पोहा डालें और चम्मच से मिलाएं भुना हुआ प्याज, पोहा में अच्छी तरह से मिल जाना चाहिए आज मध्यम रखें और भाप आने दें अब इसमें नमक डालें और फिर कुछ मिनट तक भाप आने दें कटा हुआ धनिया और नारियल पोहा के उपर डाल कर सजाएं पोहा अब खाने के लिए तैयार है प्याज के साथ आलू मुमफली इत्यादी इस्तिमाल करके आप इसे और स्वादिश्ट बना सकते हैं पोहा को अलग-अलग तरह से पकाया जाता है इसके अनुसार इसे अलग-अलग नामों से जाना जाता है जो ऐसे मुमफली पोहा, आलू पोहा, मटर पोहा या वेजेटेबल पोहा नेपाल में अंडे का भी प्रयोक किया जाता है जिसे फूल चूड़ा कहते हैं तो बताईए आप पोहा कब बना रहे हैं क्या बात है काका, अच्छा पकवान बताया आपने जट से बन जाता है ये तो काकी आपको तो पोहा बनाना पता ही है हाँ बिट्टू, पोहा बनाना तो मुझे आता है लेकिन इसमें कुछ अलग तरीके से बताया गया है अच्छा बिट्टू की काकी, तुम्हारे तरीके और इसमें बताये तरीके में क्या फर्क है बिट्टू के काका, मेरे तरीके और इसमें दिखाये गए तरीके में ये फर्क है कि मैं पोहा सब्दियां पकने के बाद पानी में भिगो कर तुरंट कड़ाई में डालती हूँ उसे भिगो कर नहीं रखती हूँ ऐसा इसलिए भी क्योंकि बजार में कई तरह के पोहे मिलते हैं पोहा पानी को बहुत जल्दी सोकता है और यदि जादा गीला हो जाए तो वो हलवे की तरह हो जाता है इसलिए मैं ऐसा करती हूँ अलग-अलग पोहे के हिसाब से कम या जादा देर तक उसे पानी में भिगोया जा सकता है अच्छा मतलब पोहा देखकर पता करना होगा कि उसे पानी में कितनी देर भी होया जाए बिलकुल सही बिट्टू तुमने ये जानकारी तो ठीक बता दे बिट्टू की काकी मेरा भी फायदा हो गया अब मैं भी पोहा बनाने की कोशिश करूँगा एक दिन और तुम्हें खिलाओंगा एक दिन क्यों काका आज ही हो जाए हाँ लेकिन घर में पोहा तो है ही नहीं कोई बात नहीं वो बिट्टू रमेश चाचा की दुकान से भाग कर जाएगी और ले आएगी मैं अकेले जाना पड़ेगा हाँ बिटिया देखो कल मैं गया था तुम्हारे साथ और तुम्हारे उन बड़ी बड़ी मूछो वाले संपत चाचा से पहचान भी करा दे थी तो आज तुम अकेले जाओ देखो तुम्हें डर लगता है या नहीं हम्हाँ अच्छा ठीक है इसी बात पर बिट्टू खिलवाएगी एक खिल मैं हाँ तुम्हाँ ठीक है तो शुरू करते हैं काका आप तो जानते ही हैं कि हमारे आसपास बहुत सारे पालतु जानवर रहते हैं और कुछ ऐसे जानवर भी रहते हैं, जो जंगल में रहते हैं लेकिन अगर मैं आपको कुछ जानवरों की आवाजे सुनाओ तो क्या आप उन जानवरों की आवाज पहचान लेंगे? हाँ हाँ बिटिया, तुम सुनाओ तो सही, हम कोशिश करेंगे काका, तो जरा ये आवाज पहचान कर दिखाओ पहचान कर दिखाओ जरा ये आवाज ये आवाज तो हमें बंदर की लग रही है क्यों बिटिया, ठीक कहा मैंने? एक दन सही जवाब है काका बिट्टू की काकी अब जरा तुम पहचान कर देखाओ इस जानवर की आवाज ठेचूर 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 बिट्टू की काका ये आवाज तो हमें खोड़े के छोटे भाई गधे की लग रही है वाहवा बिट्टू की काकी बिल्कुल ठीक पहचाना तुमने बिट्टू, अब एक जानवर की आवाज हम सुनाते हैं देखते हैं तुम पहचान पाती हो या नहीं? सुनाओ काकी, मैं तयार हूँ, सही जवाब देने के लिए तो सुनो बिट्टिया अरे बिट्टू की काकी, ये आवाज तो बहुत दिनों के बाद सुनी है मैंने काका, मैंने तो पहले कभी नहीं सुनी ये आवाज, लेकिन कोशिश करती हूँ ये आवाज मुझे जंगली सुवर की लगती है काका, क्या मेरा जवाब ठीक है? नहें बिट्टिया, ये आवाज जंगली सुवर की नहीं है, बलके ये आवाज है भेडिये की ठीक जवाब दिया बिट्टो के काका आपने जब हम लोग छोटे थे, तब हम अकसर ये आवाजे सुना करते थे अब तो भेडियों की आवाजे सुनाई ही नहीं देती आपको भी बहुत मजाएगा, तो बिट्टू बनाए पोहा, हाँ बिट्टू जाओ, तुम रमेश चाचा की दुकान से पोहा लेकर आओ, ये लो पैसे, ठीक है काकी अब खेलेंगे हमारा आज का गेम, आज का हमारा गेम दिलचस्प भी है और मुश्किल भी क्या आपको गड़ित पसंद है? आज का गेम भी गड़ित से चुड़ा हुआ है इस गेम में हमें नमबर्स को जोड़ करके दी गई हुई संख्या बनानी है हमारे गेम का नाम है Connect 10 नाम से लगता है कि हमें कुछ तो जोड़ना पड़ेगा चलिए शुरू करते हैं गेम की पोश्टर में अधिक किचिन दिख रहे हैं इस गेम में तीन लेवल दिख रहे हैं हमें आज लेवल एक खेलना है चलिए खेलते हैं एक साइड में लेवल दिख रहा है और एक साइड में स्कोर दिख रहा है हमें संख्या च्छ दी गई है हमें संख्या को जोड़ करके च्छ बनाने हैं पहले यह पांच और एक मिला देते हैं अब इस पांच और एक को चार और दो को मिलाकर च्छ बनाते हैं अब तीन और तीन को मिलाते हैं, ये चार और दो, अब ये तीन और तीन, अब ये दो, दो और दो को जोड कर छे बनाते हैं, चार एक और एक मिलकर बने छे, वापस यही पैटर्न उसे करते हैं, चार एक और एक, अब इन्हें जोड लेते हैं, अब वापस इन्हें जोड लेते हैं फिर से इन चार एक और एक को जोड कर छे बनाते हैं ये तीन और तीन बने छे अब चार और दो को जोडते हैं इन्हें भी जोड कर छे बने अब इन्हें जोड लेते हैं अरे नहीं अब तो सारे आप्शन खतम हो गए अब क्या करें? जीरो से जोड़ कर देखते हैं. हम जीरो का उप्योग करके छे बना सकते हैं. अब वैसे ही दो को जोड़ कर छे बनाएंगे. तीन एक और दो जोड़ कर बने छे. तीन और या एक को तीन बार जोड़ कर बना छे. लाश्ट में यह दो एक और तीन को जोड़ते हैं. यह जीरो की मदद से दो को जोड़ कर छे बनाते हैं. अब इन तीनों को जोड़ कर छे बनाते हैं. अब इन दो और दो को जोड़ कर देखते हैं अरे नहीं ये तो गलत हो गया फिर से देखते हैं ये हो गया सही अब तुझ सारे नंबर्स खतम हो रहे हैं ये बड़ी लाइन बनाते हैं 0, 1, 1, 1, फिर यहां 1 और ये रहाँ 2 ये बना अपना 6 ये तीन और एक को जोड़ते हैं अरे नहीं गलत हो गया वापर वापस कोशिश करते हैं चल लिए ये तीन और एक एक और ये और एक हुरे जीत गये क्या आपने स्कोर देखा हमने पूरे 920 स्कोर किये क्या बात है ये गेम खेल कर तो मज़ा आ गया गड़ित का भी रिवीजन हो गया आप भी ये गेम खेलिए और कितना स्कोर होता है वह बताईए आप खेल कितना स्कोर कर दो होता है हसंते हैं बत्जा़ण लग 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 कि लग लग मुझा ऱुब क्व,... खुब खुब ए्यूमाgend दुबत घ्युब ्वाइ हुआ आश हुआ हुआ आप लोगों ने कहानी सुनी और फिर कुछ अक्षरों के खेल भी खेले। बहुत मज़ा आया है ना? तो चलिए आगे कुछ और सीखते हैं। आगे हम सीखेंगे गंत खेल खेल में हासी मज़ा आख में। तो डढ़ने की कोई जरूरत नहीं है गनित भी बहुत असान हो जाती है जानते हैं कैसे? थोड़ी सी मस्ती और थोड़ी पढ़ाई साथ में करने से तो चलिए सीखते हैं गनित हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आईए, आज जोड़ के कुछ नए सवाल हल करते हैं सवाल क्या है? चिंटू के पास 16 लट्टू है और पिंटू के पास 12 लट्टू है तो बताओ, दोनों के पास कुल मिला कर कितने लट्टू हुए तो ये रहे लट्टू ये कितने है? ये 10 लट्टू है पुड़े और ये 6 लट्टू है जो अलग से है तो ये हुए कुल 16 लट्टू जो चिंटू के है और ये 10 लट्टू का अलग समूँ है और दो लट्टू ये और ये मिला कर कितने हुए? ये हुए 12 जो कि पिंटू के लट्टू है आईए अब इन्हें हम तालिका में समझते हैं एकाई का अर्थ एक लट्टू से हैं और दहाई का मतलब है ये दस लट्टू का एक समूह तो देखिए चिंटू के पास ये छे और ये एक दहाई और पिंटू के पास ये दो एकाई और एक दहाई और अब अगर मैं ये 6 लट्टू और जो 2 लट्टू अलग से थे उन्हें मिलाओं तो ये होते हैं 6 और 2 8 और अब अगर ये 2 दहाई या मिला दी जाएं तो ये कितनी हो जाएंगी जी हाँ ये 10 और 10 मिलके कुल होते हैं 20 इस तरह यहाँ पर हुए यह पीज लड़्टू अर्ठाद दो दहाए 20 और 8 हो गए ना 28 लड़्टू तो इस तरह दोनों के पास मिलकर हो गए है 28 लड़्टू अगला सवाल वीकिता के पास 14 पैंसिल है और राहूल के पास 11 पैंसिल है तो बताओ दोनों के पास कुल मिलाकर कितनी पैंसल है कैसे हल करना है देखते ही यहाँ पर ये रही पैंसल ये कितनी पैंसल है ये तो 10 पैंसल का समू है तो कितनी अलग से होनी चाहिए जी हाँ बच्चों ये 4 अलग से इस तरह नीता के पास कुल 14 है और ये 10 पैंसिल का समूँ और कितनी अलग से एक अलग से तो इस तरह ये कुल 11 पैंसिल है जो राहुल के पास है अब यहां देखे इस टेबल में एकाई का एक पैंसिल और दहाई का मतलब 10 पैंसिल का एक समूँ तो इस तरह यहां पर 4 एकाई और एक दहाई है और राहुल के मिला दू जो pencil लग से है तो ये होती है चार और एक पांच pencil और यहाँ पर देखिये अगर मैं इन समु को मिलाती हूँ तो ये 10 पैंसिल और 10 पैंसिल मिलकर कितने होंगे बच्चो ये मिलकर होंगे कुल 20 पैंसिल इस तरह दो दाहाई तो क्या समझें दोनों के पास मिलकर हुए 15 पैंसिल देखो कमल के पास 21 चॉकलेट्स हैं और विमल के पास 15 चॉकलेट्स तो बताओ दोरों के पास मिलकर कितनी चॉकलेट्स हैं समझते हैं ये हैं चॉकलेट्स कितनी है ये कुल 20 और ये अलग से 1 तो हो गई 21 21 किस की होई कमल की और यहां देखी ये है 10 और यह रही पाट चॉकलेट्स अलग से हैं जो तो मिलकर कितनी हुई है पंद्रा तो पंद्रा किसकी विमल्व की अब यहां टेबल में देखिए यहां पर इकाई इकाई का अर्थ है एक चॉकलेट और दहाई का मतलब दस चॉकलेट्स का समोग तो देखिए कमल के पास एक अ अगर मैं इनको मिला दू तो ये 5 और एक मिलकर कुल 6 चॉकलेट्स तो एकाई पर हुई और अगर मैं ये 20 और ये 10 चॉकलेट्स मिलाओ तो कितनी बनती है यह बनती है 30 30 का मतलब है तीन दहाई तो इस तरह आप बताएए कि कुल मिलाकर कितनी चोकलेट हो गई है जी हाँ, दोनों के पास कुल मिलाकर 36 चोकलेट हो गए है अब अगला सवाल राजू के पास 14 गैंध है और महेश के पास 13 गैंध है तो बताओ, दोनों के पास कुल मिलाकर कितनी है देखिए बच्चों, ये तो है गेंदे ये हैं दस गेंदो का समों, और ये 4 लगते हैं तो हो गई 14, ये 14 किसकी? राजू की और यहां ये 10 गेंदो का समों और ये 3 गेंदा लगते तो इस तरह, ये 10 और 3 तीरा 13 गेंद किसकी है? महेश की अब आईए टेबल में समझते हैं एकाई एकाई मतलब एक ग्यंद और दहाई कहरत है यह दस ग्यंदों का एक समूँ एकाई पर है चार गाजूति और दहाई पर एक दहाई ऐसे ही यहाँ पर तीन ग्यंदों है और एक दहाई है अब देखिए हम यह जो अलग से ग्यंदे हैं इन्हें मिला देते हैं तो यह कितनी हो जाती हैं साथ और अगर यह दस दस के दू समूँ मिला देतो हाँ यह होते हैं बीस बीस का अर्थ है दो दहाई तो क्या समझाया स्कूल मिलाकर कितनी ग्यंदे 27 ग्यंदे अप अगले सवालों के सांथ हम फिर मिलेंगे तब तक के लिए बाई-बाई हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी आज हम एक अच्छा और नया गेम खेलने वाले हैं आप भी ये गेम खेल सकते हैं अगर आपके पास सीडिया हो और आपके पास कुछ कार्ट्स हो जिन पर 1-9 तक के अंक लिखे हो अगर आप 1-9 तक अंक लिख सकते हैं और आपके घर में सीड़िया है तो ये गेम आप भी खेल सकते हैं चलो शुरू करते हैं की कैसा गेम है हम कुछ पेपर लेंगे और उनकी इस तरह से कुछ चिट्स बना लेंगे जिन पर हम नमबर लिख देंगे एक से लेकर नौ तक के और उन्हें ऐसे सीडियों में चिपका देंगे तो इस तरह पहली सीडि पर एक और फिर धीरे धीरे बढ़ाते हुए सबसे बड़ी सीडि जो हो उस पर नौ अंक हमने चिपका दिया है हेलो विजय तो हम गेम खेले तो आपने देखा कि हमने कैसे सभी सीडियों पर नमबर लिख लिए है तो आपको यहां सीडियों के नीचे खड़ा होना पड़ेगा एक भी सीडि पर नहीं और यहां से फिर जैसे जैसे हम आपको बोलेंगे आपको उपर नीचे आना है तो शुरू करें विजय क्या आप 5 सीड़िया उपर चड़ेंगे 1, 2, 3, 4, 5 इस तरह 1, 2, 3, 4, 5 विजय 5 सीड़िया चड़ चुका है तो आप ही देखें विजय इस 5 वी सीड़ी पर है क्या अब विजय आप 3 स्टेप और आगे जाओगे 1, 2, 3 तो विजय 3 स्टेप और चड़ चुके है और अब देखो विजय की सीड़ी पर कौन सा नंबर है जी हाँ नंबर है 8 तो इसका क्या मतलब है इसका मतलब है कि 5 के बाद 3 चड़ने पर 8 आता है तो हम समझ गए कि 5 जोड 3 बराबर 8 होता है विजय अव 9 नंबर वाली सीड़ी पर खड़ा है विजय क्या आब आप 5 स्टेप नीचे आओगे 1, 2, 3, 4, 5 ठीक है विजय बिना नंबर देखे बताओ आप कौन से नंबर की सीड़ी पर होगे चार, बहुत अच्छे तो इसका मतलब क्या हुआ देखे विजय था 9 नंबर की सीड़ी पर और फिर विजय पांच कदम नीचे आया यानि 5 सीड़ी नीचे आया तो विजय पहुँच गया है 4 नंबर की सीड़ी पर इसका मतलब है कि 9 से 5 घटाने पर 4 प्राप्थ होता है चलो विजय अब एक नया गेम थोड़ा और इंटरस्टिंग विजय मैं तुम्हें एक नहीं 3-4 निदेश दूँगी और हर निदेश को तुम्हें पालन करना होगा और बिना देखे बताना होगा कि तुम किस सीड़ी पर हो ठीके तो शुरू करें तो अभी विजय नीचे खड़ा हुआ है स्टेप नंबर एक जो सीड़ी है उसके भी नीचे और विजय क्या आब आब 7 स्टेप यानि 7 सीड़ीयां चड़ सकते हैं विजय अब आप 5 स्टेप नीचे आ सकते हैं क्या 1, 2, 3, 4, 5 बच्चों देखिए विजय कौन सी सीड़ी पर खड़ा है लेकिन विजय को मत बताईएगा तो विजय क्या अब आप 6 स्टेप उपर जा सकते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 शायद विजय को याद होगा कि विजय कहा पर है अब विजय आप 6 स्टेप नीचे आईए 1, 2, 3, 4, 5, 6 और अब विजय तीन स्टेप उपर जाएए जरा 1, 2, 3 और अब विजय क्या आप बता सकते हो कि आप कौन से नंबर की सीड़ी पर खड़े हैं 5 Very good, नंबर 5 बहुत बढ़िया तुम्हें सब पता है बहुत यूश यारो चलो देखते हैं विजय को ये कैसे याद रहा सबसे पहले विजय साथ स्टेप उपर की तरफ गया था फिर विजय पाँच कदम नीचे आया था तो इसका मतलब साथ घटाव पांच फिर विजय छे कदम और उपर गया तो हमने छे कदम जोड दिये इसका मतलब साथ घटाव पांच जोड छे और फिर विजय छे कदम फिर नीचे आया इसका मतलब साथ घटाव पांच जोड छे घटाव छे और फिर विजय तीन कदम उपर चढ़ा मतलब 7, घटाव 5, धन 6, रेंट 6, फिर जोड 3 क्या उत्तर आएगा? देखे, 7 में से 5 खटाने पर 2, फिर 6 और 2 जोडने पर 8 8 से 6 खटाने पर 2, और 2 में 3 जोडने पर 5 तो इस तरह आप भी ये गेम खेल सकते हैं शुरू कीजेगा अपने दोस्तों के साथ और अपने परिवारवालों के साथ सो थैंक यू विजय, हम फिर मिलेंगे, बाई बाई हलो दोस्तों, आज हम जोड चाट की मदद से हर रोज का जोड सीखेंगे चलिए चलते हैं और देखते हैं कि आज हम कौन-कौन से अंकों का जोड करने वाले हैं सबसे बाई कॉलम और सबसे उपरी पंक्ती में से एक-एक अंक चुने और अंकों का योग फल जाने तो आज हम दस के साथ बागी अंकों का जोड सीखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हम लेते हैं नंबर दस और एक दस जोड एक बराबर ग्यारह अगला नंबर हम लेंगे दस और दो अब देखते हैं दस और तीन का योग फल क्या आता है अब क्या आप बता सकते हैं कि दस और चार का योग फल क्या आएगा दस जोड चार बराबर चौदह अब दस और पांच का सोचिए दस जोड पांच बराबर पंदरह अब मुझे बताईए कि दस और चे का योग फल क्या आ सकता है अब हम करेंगे दस और साथ का जोड दस जोड साथ बराबर सत्रह अब आगे देखते हैं आठ और दस को जब हम जमा करेंगे तब हमारे पास क्या उत्तर आता है दस जोड आठ बराबर अठा रह आगे हम देखते हैं दस और नो का जोड दस जोड नो बराबर उन्नीस दस और दस का जोड क्या आएगा सोचिए दस जोड दस बराबर बीस दोस्तों आपको ये आसान सा जोड कैसा लगा आप घर पर दस से बीस तक इस तरह का जोड चार्ट बनाने की कोशिश करिए और देखिए कि क्या उसमें भी इसी तरह के उत्तर आते हैं या नहीं हलो दोस्तों आज हम खेलेंगे खेज लाइन लगाओ तो लाइन दो तरह से लगाई जा सकती है घर्टे क्रम यानि की अवरोही क्रम या बढ़ता क्रम यानि की आरोही तो घर्टे क्रम में हम सबसे पहले सबसे बड़ा नमबर रखते हैं या हम कह सकते हैं बड़ी चीज फिर उससे छोटा उससे छोटा और उससे छोटा और अंत में सबसे छोटा नमबर रखा जाता है जबकि बढ़ते यानि की आरोही क्रम में सबसे पहले सबसे छोटा नमबर रखा जाता है फिर उससे बड़ा उससे बड़ा और अंत में सबसे बड़ा नमबर तो चलिए देखते हैं कि यहाँ पर हम कौन से नमबरों को कौन सी लाइन में लगाते हैं हम इस खेल का पहला भाग खेलें यहाँ पर हमें संख्याओं को अवरोही क्रम में लगाना है अवरोही यानि की घटा क्रम तो देखते हैं कि यहाँ पर हमें सबसे पहले सबसे बड़ी संख्या कौन सी ली है यहाँ पर हमारे पास है 5, 14, 3, 4, 13, 6, 11, 9, 8, 10, 7 और 12 इन सब में सबसे बड़ा नमबर है 14 तो 14 को हम रखते हैं सबसे पहले फिर आएगा नमबर 13 तेरा के बाद बताईए क्या आएगा जी हाँ तेरा के बाद आएगा 12 बारा के बाद कौन सा नमबर आएगा जी हाँ बारां के बाद आएगा नमबर ग्यारा, ग्यारां के बाद दस, अब जल्दी से बताईए दस के बाद क्या आएगा, जी हाँ, दस के बाद आएगा नमबर नौ, नौ के बाद आता है आठ, अब आठ से छोटा नमबर कौन सा है, जी हाँ, आठ से छोटा नमबर है, साथ, साथ के बाद आएगा जी बिल्कुल सही छे के बाद पांच और पांच से छोटा नंबर कौन सा है तीन या चार जी हां पांच से छोटा है चार और चार से छोटा तीन वेल डान इस तरह हमने संख्याओं को अवरोही यानि की घटे क्रम में लगा दिया आगे बढ़ते हैं यहां पर हमें संख्याओं को आरोही यानि की बढ़ते क्रम में लगाना है तो सबसे पहले आएगा सबसे छोटा नंबर देखिए इन सब में सबसे छोटा नंबर कौन सा है यहां पर नंबर है 35, 38, 33, 36, 42, 34, 44, 41, 49, 44, 37 और 43 यहां पर सबसे छोटा नंबर है जी हां 33, 33 के बाद 34, 34 के बाद आगया 35 तो यहां पर भी जैसे जैसे हम क्रम सही लगा रहे हैं यह पत्ते हरे हो रहे हैं अब 35 के बाद क्या आएगा जी हां 35 के बाद आता है नंबर 36, 36 से बड़ा नंबर कौन सा है जी हां 36 से बड़ा नंबर है 37, 37 के बाद 38, अगला नंबर कौन सा आएगा सोचिए और मुझे बताइए जी हां अगला नंबर आएगा 49, 49 के बाद आता है 40 अगला नंबर बिल्कुल सही पहचाना 41 फिर 42, 42 के बाद आएगा 44 या 43 जी हां आएगा 43 और फिर 44 आगे बढ़ते हैं यहां पर भी हमें संख्याओं को अरोही यानि की बढ़ते क्रम में लगाना है तो जल्दी से मुझे बढ़ाएए कि यहां पर सबसे छोटी संख्या कौन सी है बिल्कुल सही पहचाना आपने यहां पर सबसे छोटी संख्या है 25 यहां पर हमने सबसे पहले लगाया 25 फिर 26 अ बिल्कुल सही 28, आगे गिंती गिनिये, गिंती में आगे आएगा 29, 29 के बाद 30, 30 के बाद बिल्कुल सही 31, फिर 32, 33, 34, 35 और 36, इस तरह हमने संख्याओं को आरोही और अव्रोही क्रम में लगाया, मुझे उमीद है दोस्तों कि आपको ये खेल पसंद आया होगा, घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए और नई-नई बातें सीखते रहिए, धन्यवाद अब वक्त हो चला है राइम सनने का, क्या आपने कभी गुबबारों को हवा में उड़ते हुई देखा है, हमारे एक दोस्त का गुबबारा हवा में उड़ गया है, देखते हैं वो उससे पकड़ पाता है कि नहीं, आज की हमारी राइम का नाम है My Red Balloon, इस राइम का वीडियो बनाया है प्रतम इंफो टेक ने monstrous My Red Balloon, My Red Balloon, flies up so weird this time I took the pie, I tried to flow, but can't I tear me from हमारा दोस्ट गुबारा नहीं पगड़ पाया उसने तो उन्ने की भी कोशिश की कोई बात नहीं आपको मज़ा आया ना राहिम सुनकर यह राहिम अपने दोस्तों को भी सुनाएं आया ना मज़ा गनित सीख कर भी मैं तो हमेशा कहती हूँ कि पढ़ाई में और खेल में कुछ खास अंतर नहीं होता अगर दोनों को मन लगा कर करो तो दोनों में मज़ा आता है खेल समय समाप्थ हुआ तो हमें जाना होगा पर आप घर पर अपनी पढ़ाई जारी रखेगा हम कल फिर मिलेंगे इसी समय यहीं पर आना मत भूलिएगा तब तक के लिए बाई बाई घर रहिए सुरक्षित रहिए सुरक्षित रहिए सरकार लाई है विद्यार्थियों के लिए डिजिटल लाईब्रेडी बच्चों के उजवल भविश्य के लिए बिहार सरकार है सदा अग्रसर और तयार कक्षा एक से कक्षा बारा तक के सभी पाठे पुस्तक पूरक सामगरी एवं विडियो अब शिक्षा विभाग बिहार सरकार द्वारा विक्सित पोर्टल पर है उपलगद अध्यन सामगरी देखने के लिए bepclots.bihar.gov.in पर विजिट करें अथ्वा Android मुबाइल पर Google Play Store से e-Lots डाउनलोड करें शुक्षकों अभी भावकों एवं बच्चों से अनुरोध है कि इस e-Library का अधिक से अधिक लाब उठाएं और अपनी पढ़ाई जारी रखें आशा करती हूं बच्चों आज आपको बहुत मजा आया होगा और आपने इल्मों से बहुत कुछ सीखा भी होगा तो मिलते हैं अगले एपिसोड में एन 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 सुनो भन की बजी स्कूल की चलो स्कूल तुमको भुखाए एन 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 एन